मंजिलों के ख्वाब लिए रास्ते नापता जा रहा हूँ, मंजिलों के ख्वाब लिए रास्ते नापता जा रहा हूँ, कभी इस रास्ते तो कभी उस रास्ते, कभी इस रास्ते तो कभी उस रास्ते, सिर्फ और सिर्फ चलता जा रहा हूँ। ये कैसी धुंध, ये कैसी धुंध छा गई है, ये कैसा समा आ गया है, ना आगे का रास्ता नजर आ रहा है और ना खबर है मंजिलों की। नमस्कार दोस्तों, मैं Anand Kumar आप लोगों का अपने इन शब्दों के साथ अपने आप के YouTube channel lifetime learning with Anand Kumar में हार्दिक स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि आप लोग जहां कहीं भी होंगे स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आइए दोस्तों, आज हम लोग इस सेशन में सिर्फ बात करने वाले हैं इस मुद्दे की, जो आप लोग काफ़ी अवेयर हो इस बात से। मैं आपका ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा, लेकिन कुछ ज़रूरी बातें आपसे करके जाऊँगा। और इससे पहले कि बातें करूं उससे पहले ही मैं आपको कह देता हूं, इस लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो, सब लोगों तक पहुंचाओ, जो जगह नहीं है उनको जगाओ, हर लोग तक ये पहुंचाओ, ये मैसेज पहुंचाओ कि उन्हें साथ आना होगा, हर लोग को खड़े होना होगा। क्योंकि दोस्तों, अगर एक स्टूडेंट हारता है तो पूरा भारत हारता है, ये याद रखना। अगर एक स्टूडेंट हारता है तो पूरा भारत हारता है, क्योंकि दोस्तों एक स्टूडेंट एक परिवार का एक सदस्य है। वो एक परिवार में माँ बाप बच्चे होते हैं और वो बच्चे जो तैयारी कर रहे हैं, अगर उनकी हार होती है तो उस परिवार की हार होती है, और अगर एक परिवार हारता है तो पूरा देश हारता है, क्योंकि परिवार से ही देश बना है। तो दोस्तों, ये बहुत ही बहुत ही बहुत ही खतरनाक मुद्दा बन चुका है आज के डेट में कि स्टूडेंट की हालत क्या हो गई है। बच्चे सिर्फ और सिर्फ तैयारी कर रहे हैं, लेकिन आगे उन्हें रास्ता ही नहीं मिल रहा है, आगे बढ़ने का रास्ता ही नहीं मिल रहा है। रास्ते सिर्फ सपनों में दिखाए जा रहे हैं। सपन जैसे ही आंख खुलती है फिर असलियत कुछ और ही दिखने लगता है। तो दोस्तों, आप सबको, हम सबको एक साथ खड़ा रहना होगा तब तक जब तक कि एक जब तक कि एक परफेक्ट रिजल्ट नहीं आपको मिल जाता है। क्योंकि आप लोग तैयारी करते हो रिजल्ट के लिए, ये बात याद रखो। आप कितना भी पढ़ाई करते रह जाओ, अगर आपको रिजल्ट ही नहीं आए तब तक आप बेरोजगार हो। जब तक आपको रोजगार नहीं मिलता है, आप कमाने लायक नहीं बन जाते, आप पैसे नहीं कमाते हो, एक घर को नहीं संभालते हो। एक स्टूडेंट की हार उसकी हार होती ही नहीं है दोस्तों, सिंपल सी बात है। अगर एक स्टूडेंट हारता है तो उसके पीछे माँ बाप अपनी ज़िंदगी की सारी कमाई लगा चुके होते हैं। तो अगर एक स्टूडेंट हारता है तो उनके माँ बाप, वो पूरा परिवार हारता है। और अगर एक पूरा परिवार हारता है तो उस टाइम, उसी टाइम एक बार और फिर हमारा भारत देश हारता है। तो भारत देश को हारने नहीं देना है, और ना ही किसी परिवार को और ना ही किसी स्टूडेंट को। क्योंकि स्टूडेंट अगर दुनियादारी छोड़कर सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई कर सकते हैं, एक बंद कमरे में वो कुछ नहीं सोच सकते हैं, तो उनमें इतनी भी आग है कि वो बोल भी सकते हैं अपने लिए, वो अपने लिए आवाज़ भी उठा, उठा सकते हैं। ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल बैठे रह सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ उनके साथ जुल्म होगा और वो सहते रह सकते हैं। नहीं, speak up, करना ही होगा, हमें बात करनी ही होगी, और नहीं करेंगे तो फिर कौन करेगा हमारे लिए। इस दुनिया में सबको, इस दुनिया में सबको अपने लिए करना पड़ता है, क्योंकि यहाँ कोई किसी को देखने वाला नहीं है। और ये पहली बार है कि पूरा देश आपके साथ खड़ा है, हर टीचर, हर स्टूडेंट, हर, हर वो आम आदमी आपके साथ खड़ा है, क्योंकि सबको मालूम है कि ये सबसे बड़ा सच है अभी, ये सबसे बड़ा सच है हमारे देश का। अब मैं बात करता हूं उन सब एग्जाम्स की जिसको देखकर जिस, जिससे परेशान होते हैं। इसमें तो लिखा हुआ है कि एसएससी और रेलवे, लेकिन BANKING या किसी भी गवर्नमेंट जॉब की बात कर दूं मैं, कुछ, कुछ को छोड़कर मैक्सिमम जो मीडियोकर फैमिली के बच्चे पागल की तरह जिसके लिए मेहनत करते हैं, एक पूरा मिडिल क्लास फैमिली उस एजुकेशन को देते देते अपनी ज़िंदगी की कमाई खो देता है और लास्ट में उन्हें रिजल्ट मिलता है कि वो बच्चा बेरोजगार रह गया। और berojgari से बड़ा गुनाह इस वक्त में अभी कुछ नहीं है दोस्तों। उस गुनाह को मिटाना है आपको, क्योंकि पढ़ाई और तैयारी आप ज़रूर और ज़रूर कर लोगे। जिस टाइम आपको कह दिया जाएगा हाँ बाबू एक साल के बाद मैं तुम्हें नौकरी ज़रूर दूंगा, ये कंफर्म है, तो तुम एक साल में, मुझे क्या दुनिया में सबको मालूम है कि स्टूडेंट वो जान जी लगा कर लगा रहेगा और एक साल तक पागल की तरह मेहनत करेगा। मेहनत तो आप जरूर करोगे, लेकिन फिर से अगर कोई उसी टाइप का बात कर दिया एक साल के बाद, नहीं अभी नहीं होगा, आ, किसी वजह से इसका पेपर लीक हो गया, किसी वजह से ये हो गया, किसी वजह से वो हो गया, हजार तरह एक्सक्यूजेज यार, एक्सक्यूजेज, एक्सक्यूजेज देना बंद करें लोग। रिजल्ट देना, अगर आप स्टूडेंट से रिजल्ट चाहते हो, प्रीलिम्स में अगर एक स्टूडेंट फेल हो जाता है तो क्या उसको मेंस के लिए बैठने दे देते हो आप? जब नहीं देते हो तो आपसे भी तो स्टूडेंट एक्सपेक्ट करेगा ना। ये कैसे सोचते हो कि आप मतलब जो मन सो करते जाओगे और स्टूडेंट बोले भी ना अपने हक के लिए? बोलेगा, अब बोलेगा स्टूडेंट, हर स्टूडेंट बोलेगा और सबको बोलना ही होगा, क्योंकि अगर अभी नहीं बोला तो कभी नहीं होगा, इतना समझ लेना। ठीक है दोस्तों, तो अब मैं बात करता हूं एसएससी की। तो 2017 के बारे में आपको अच्छे से मालूम है क्या हालत हो गई, सुप्रीम कोर्ट में गया केस, ये हो गया, दिस हो गया, आते आते कितने लोगों का ज्वाइनिंग अभी तक क्या हुआ है नहीं हुआ है, आप सबको मालूम है। 2018 आ जाता है मार्केट में, 2018 आता है, उसका काम होते होते उसका डिस्क्रिप्टिव ये दिस दैट होते होते जाता ही रहता है, जाता रहता है। 2019 आ जाता है, 19 आता है, 20 आ जाता है। अरे मेरे भाई, बच्चे सिर्फ प्रीलिम्स दे के सिर्फ इंतजार ही करते रह जाते हैं, फिर मेंस होता है, फिर डिस्क्रिप्टिव के लिए इंतजार कर रहे हैं, डिस्क्रिप्टिव होता है, फिर सीपीटी के लिए इंतजार कर रहे हैं, सीपीटी होता है, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए इंतजार कर रहे हैं। अरे भाई इंतजार के अलावा कर क्या रहे हैं? मतलब अगर आप एक सिंपल एग्जाम्पल उठा लो, अब रेलवे की ही बात कर लेता हूं मैं, आरआरबी एनटीपीसी फॉर्म तो भैया डेढ़ साल पहले ही भरा जा चुका है, एक डेढ़ साल हो गए ना उसके।
तो भैया उससे लेके अभी तक एक वेंडर डिसाइड नहीं हो पाया। Are you serious? क्या आप मजाक कर रहे हो इस सोसाइटी के साथ, इस देश के साथ? यहाँ चीज़ों को, इसका मतलब है प्रायोरिटी की बात होती है और कुछ नहीं है। आप ज़िंदगी में अपने साथ देख लो, आप जिस चीज़ को ज़्यादा प्रायोरिटी देते हो आपको उस चीज़ को पाने से कोई नहीं रोक सकता। आप जानते हो इस बात को। किसी को कोई चाहिए, कोई कुछ भी, कोई भी चीज़ टारगेट कर लेता है तो उसे पा के छोड़ता है, उसके लिए वो बाकी चीज़ों का सेक्रीफाइस कर देता है। तो उसी तरह इसका मतलब है आप प्रायोरिटी नहीं दे रहे हो, आप इस चीज़ को प्रायोरिटी नहीं दे रहे हो बच्चों के फ्यूचर को लेके। अच्छा चल रहा है, चल रहा है, चलता जाएगा, सिलेक्शन होता जाएगा, आता रहेगा। भैया वेंडर ही डिसाइड नहीं हो पाया, प्रीलिम्स का डेट कब आएगा, मेंस कब होगा, उसके बाद साइको this that, हजार तरह की तो स्टेज है भैया। पाँच साल पंचवर्षीय योजना लागू किए जा रहे हैं हर चीज में, चाहे रेलवे हो, एसएससी हो। अब थोड़ा बैंक की भी बात कर लेता हूं मैं, जरूरी है हर लोगों के बारे में बात कर लेता हूं। लोगों को अगर गलतफहमी है बैंक वालों को कि वो अगर इधर आके नहीं बोलेंगे तो उनके, उनका क्या है, उनका तो सब कुछ अच्छा चल रहा है। अरे बहुत बड़ी बेवकूफ़ी कर रहे हो मेरे दोस्तों। वैकेंसीज के जो संख्या है घटते हुए देखा है, एक वक्त आएगा नील होता जाएगा, एकदम आ जाओगे, एकदम एक्सपोनेंशियली डिक्रीज होता जा रहा है। तो देखो हालात देखो, अगर इनके साथ आज ये प्रॉब्लम हो रहा है तो आपके साथ भी कल होगा, घबरा क्यों रहे हो? तो आज पूरे देश में सब लोग अगर खड़े हो रहे हैं इसके लिए, तो आपको भी खड़े होना है, सब लोगों को खड़े होना है। ये मैं, मैं बात जानता हूं कि हर लोग खड़ा है, लेकिन जो खड़े नहीं हो रहे हैं उनके लिए ये मैसेज है कि सबको आना है इस बात के लिए, चाहे वो सोशल मीडिया का कोई भी प्लेटफॉर्म हो, यूट्यूब हो, फेसबुक हो, ट्विटर हो, जिसका जहां पे जो भी है, सब लोग जितना ज़्यादा से ज़्यादा शेयर। इस देश में अगर अभी कोई न्यूज समझ में आ रहा है, किसी को अगर दिख रहा है, तो सिर्फ और सिर्फ ये दिखना चाहिए। उन्हें मालूम होना चाहिए कि ये युवा जो है इस देश का, वो कितना कितना ज़्यादा परेशान है। उनको समझ नहीं आ रही है एक्चुअली। सबसे बड़ी बात यह है, उनको परेशान, हमारी परेशानी दिख ही नहीं रही है उन्हें। मैं एक एग्जांपल उठाता हूं, आरआरबी एलपी यानी असिस्टेंट लोको पायलट 2018 25 ऑफ फरवरी, फरवरी में उसका फॉर्म वॉर्म भराया था, ठीक है। तो 2018 पूरा, 2019 पूरा, 2020 पूरा, भाई साहब तीन साल खत्म। अभी भी ऐसे कितने कैंडिडेट्स हैं जिनकी ज्वाइनिंग नहीं हुई है, और ये मजाक नहीं है, ये बहुत बड़ा एग्जाम्पल। ऐसे कितने कैंडिडेट्स हैं जिनकी ज्वाइनिंग नहीं हुई है। सब कुछ हो गया भैया, सिलेक्शन लेके बैठ गए हैं बाबू, एक साल से ज्वाइनिंग नहीं हो पा रही है। क्यों? तो बहुत सारी बातें आ गई हैं, अब तो कोरोना भी एक आ गया है, तो सब कुछ है मार्केट में, फिर भी, फिर भी आपको रास्ता निकालना चाहिए ना। वो जो बच्चे फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं, सुसाइड कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो क्या उसके लिए आप जिम्मेवार नहीं हो? आप हो जिम्मेवार, और आपको जिम्मेवारी लेनी होगी। हर एक बच्चे की जिम्मेवारी है आपके ऊपर।
तो मेरी रिक्वेस्ट भी है और मेरी आवाज़ भी आप तक पहुंचे तो प्लीज़ सरकार कुछ करिए इसके लिए। बच्चों के भविष्य के बारे में सोचिए, सोचना ही होगा। ये बच्चे कहीं और के नहीं हैं, किसी और ग्रह से नहीं आए हैं, ये बच्चे भारत के हैं। और भारत के ही बच्चों का हालत ये होगा तो आने वाला जनरेशन क्या होगा। और जैसा कि मैंने आपसे पहले ही कहा, ये हालात एक बच्चे की नहीं है, दो बच्चे की नहीं है, ये पूरे देश की हालात है। क्योंकि हर एक मिडिल क्लास फैमिली की जो भी है अपना ज़िंदगी का जितना भी कमाई है अपने बच्चे के एजुकेशन में लगा देता है, और उस एजुकेशन के बाद अगर उसे रिजल्ट नहीं मिलेगा, वो, वो माँ बाप जो सोचते हैं कि हाँ भाई हम बच्चे के पीछे लगा रहे हैं, एक ऐसा वक्त आएगा जब ये बच्चा इस काबिल बन जाएगा कि वो इस परिवार को संभालेगा, और जब परिवार संभलेगा तो देश भी संभल जाएगा। लेकिन क्या हो रहा है, हर रोज एक आशा की किरण जगाते हो आप और दूसरे ही दिन उस आशा की किरण को कुचल देते हो। बच्चे का मतलब सोचो, उसके मेंटल स्थिति के बारे में सोचो। अरे ये तो बहुत बड़ी बात है कि मैक्सिमम लोग सिर्फ और सिर्फ फाइट कर रहे हैं। कितने दमदार हैं बच्चे, कितना उनमें जोश है, कितना उनमें संयम है, होना भी चाहिए। लेकिन अभी अब संयम का बात खत्म हो चुका है, अब बात हो चुकी है आवाज़ उठाने की। आवाज़ उठाओगे आप लोग, जहां होगा जैसे होगा सब लोग उठाओगे, आवाज़ उठानी ही होगी आपको अपने लिए। अगर आपको सिलेक्शन चाहिए, अगर आपको नौकरी चाहिए, तो आपकी, आपको अपने लिए आवाज़ उठानी ही होगी। और ये सिर्फ बच्चों के लिए नहीं है, ये सिर्फ टीचर्स के लिए नहीं है, ये इस देश के हर नागरिक के लिए, इस देश के हर उस इंसान के लिए है। क्योंकि भाई वो हर इंसान किसी ना किसी फैमिली से आता है और वो हर इंसान उसकी उस फैमिली में कोई ना कोई इस वजह से सफ़र ज़रूर करता है, चाहे वो एसएससी हो, रेलवे हो, BANKING हो या कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम हो, वो सफ़र ज़रूर करता है। तो बहुत बहुत हुआ सफ़र करना, अब मंजिल की तलाश आ गई है भैया, अब मंजिल चाहिए लोगों को, ठीक है। तो बस दोस्तों मेरा बस इतना ही था आप लोगों के लिए मैसेज कि आप लोग इसके लिए दौड़ के जितना जल्दी से जल्दी हो सकता है सब लोग सामने आइए और सपोर्ट करिए इसे, और एक परफेक्ट रिजल्ट के बाद ही हम लोग आगे बढ़ेंगे। तब तक के लिए मैं आशा करता हूं कि आप लोग जहां कहीं भी हैं स्वस्थ हैं, मस्त हैं और इसी तरह आगे बढ़ते रहेंगे दोस्तों। तब तक के लिए नमस्कार, फिर से अगले सेशन में मुलाकात होगी।